नमस्कार, हिंदी साहित्य वारता में आप हैं इस वक्त सुभाश चाकुर के साथ दोस्तो सबसे पहले हिंदी साहित्य वारता परिवार की तरफ से आप सब लोगों से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप सब लोग अपने अपने घरों में रहिए और सुरक्षित रहिए COVID-19 के इस तौर में आप अपना ख्याल रखिए और साथ साथ अपनों का भी ख्याल रखें दोस्तो जैसा कि आपने थमनेल में भी देख लिया है और यहां पर भी आप स्क्रीन में देख रहे हैं कि HP LT Commission 2021 की तैयारियां जो कर रहे हैं चात्र उनके लिए एक खुशकवरी है और खुशकवरी यह है कि हिंदी साहिते वारता परिवार ने आप सब लोगों के लिए online course या online batch start करने की कोशिश की है LT Commission की तैयारियों को लेकर के और यह इसलिए किया गया है कि बहुत सारे विद्याती हम देखते हैं कि जब हमने HP LT TET की classes start की थी online पढ़ाना तो वहाँ पर हमें लगातार messages आ रहे थे कि आप जो LT Commission की त्यारियां भी करवाईए तो COVID-19 के दौर में जब हम देखते हैं कि एक और पूरे के पूरे जो शिक्षन संस्थान है या जो हमारी दूसरे coaching institution है जो offline चलते थे वो किसी कारण बंध हो गए हैं अभी COVID के दौर में तो ऐसे में online study की और बहुत सारे विद्याती जो कर रहे हैं और हिंदी साही त्यवारता परिवार भी पिछले एक साल से लगातार YouTube के माध्यम से UGC नेट की तयारियां basically हम करवा रहे हैं लेकिन इसके साथ हिसाथ हिंदी से related जो भी दूसरी परिक्षाएं होती है देखिए उसके लिए हमारा हिंदी व्याकरण और हिंदी जो आपका literature है उनको हम mainly focus करते हैं तो आपके लिए L.T. Commission वालों के लिए ये अच्छी खवर है कि हम इस बार H.P.L.T. Commission के लिए online classes लगा रहे हैं तो ये बहुत ही आपके पास अच्छा मौका है और कोशिश हमारी यही रहेगी कि आपको best content दिया जाए ताकि आपकी जो परिक्षा है वो easily clear हो जाए और आप हमारे YouTube चैनल के मा content हम देने की कोशिश करते हैं अपने students को तो आप चाहें तो वहां से भी demo station के रूप में उन lectures को देख सकते हैं अगर आप दूसरे हमारे live classes देखना चाहते हैं तो हम जो teachment application के थूरू हम online अपना course start करने जा रहे हैं तो आपको उसके माधियम से हम जोड़ देंगे description में आप सब लोगों को हमारे whatsapp group का जो link दे दिये जाएगा तो उसके जरीए आप हमारे group के साथ जुड़ सकते हैं और वहां पर हम आपको बता देंगे कि कौन कौन सी चीज़ें इसमें या किस तरीके से आपने जुड़ना है हमारे इस online batch के साथ या online course के साथ तो देखिए सबसे main चीज़ यह है कि जो आपका HPLT Commission है इसमें हम किन किन चीज़ों को focus करेंगे ये आप सब लोगों के मन में एक सवाल हो सकता है और होना लाजमी भी है क्योंकि HPLT Commission कोई आसान काम नहीं है या यूं कहें कि आपकी जिंदगी से जुड़ा हुआ सवाल है ये और इसमें आपकी जरा भी कोता ही नहीं होनी चाहिए और हिंदी सहीतेवारता परिवार हमेशा से इस चीज़ के लिए प्रतिबद रहा है कि अपने स्टुएंट्स को जो है best से best content देने की हम कोशिश करते हैं और जो जो main topics हैं जिनको हम focus करेंगे अपने इस batch में तो देखी वो कौन-कौन से ह यहां पर देखी जैसे हमने main topics जो हमने रखे हैं इसमें हालां कि इसके उपर हमने एक और वीडियो बनाया हुआ है आप देखेंगे जो हमारी playlist है HPLT Commission के नाम से उसमें आप देखना वहां पर हमने complete जो slip बस है उसको analyze किया है कि कहां से कितने प्रशन पूछे जाते हैं यहा से आपको लगवग 60 के आसपास around 70-60 के बीच का जो ratio रहता है हर साल आपको literature के इतने प्रशन पूछे जाते हैं आपका हिंदी भाषा से लेकर के आपका सहीत्य तक जो आपकी अन्य गध्य विधाएं हैं वहां तक सब चीजें आपकी cover-up होनी चाहिए HPLT Commission के syllabus में तो इस च क्या करण को भी हम complete जानेंगे कि क्या क्या चीजें इसमें focus की जाती हैं उनको भी हम discuss करेंगे और इसके साथ ही साथ शिक्षन मनो विध्यान तो यहां से लगवग आपको 20 प्रशन पूछे जाते हैं और हिमाच्य प्रदेश का जो समान्य ज्यान है दिखिए उसके समय बचता है तो हम इनको focus करेंगे और इसको हम manly आपका जो mock test है उसके जरीए ही आपको करवाएंगे जो आपका history होगा देखिए history में आपको जादा तर जीतने भी मैंने पीछे के paper analyze किये हैं तो उसमें 6 से लेकर के 8 जो question है लगवग इतने ही रहते हैं history के basics history पुछ जात नॉर्मल सी reasoning इसमें पुछी जाती है जैसे नाते रिष्टेदारी वाले आ गए या उपर से नीचे में कितने number उपर बैठा है इस तरीके की जो reasoning है ये इसमें पुछी जाती है साथ ही साथ आपका current and general awareness जो चीज़े होती है थोड़ी सी थोड़े से प्रशन इसके पुछी जाते हैं बहुत कम वो भी ratio रहता है और इसके साथ ही साथ आप देखेंगे जो आपका English के कुछ एक words आते हैं इसमें जैसे इडियम हो गया one word substitution हो गया या फिर एंटनिम और सिननिम तो ये कई बार पूछे भी जाते हैं कई बार नहीं भी पूछे जाते हैं तो ये 135 नंबर का जो चीजे हैं या जो बड़े topics हैं main topics हैं उनको हिंदी साही तेवारता परिवार आपके complete करवा के छोड़ेगा तो ये आपके लिए best opportunity है कि आप हमारे साथ जुड़िये और ये course हम लगबग 21 तारिक से शुरू करने जा रहे हैं 21 जून से तो आपसे ये request रहेग आपको मिलेंगे देखिए वहाँ पर live classes तो आपको होंगी होंगी साथ ही साथ आपको उसमें मिलेंगे recorded हमारे lectures भी उसके बाद class के तुरंत बाद आपको PPT फ्रेमे वहाँ पर उपलवद होगी और इसके साथ ही साथ जो दूसरे PDF वगेरा है वो भी आपको provide करवा दी जाए आपके अनुरोध पे ही मैंने ये कोशिश की है कि आपको इस तरीके से एक class का batch start किया जाए जिससे आपकी तयारियों को और जादा मस्बूती प्रदान की जाए तो फिलाल आज के लिए इतना ही दोस्तो अगर आप में से कोई भी आपका दोस्त या आप खुद ये coaching लेना चाते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं description में आपको हमारा जो mobile number है या हमारा जो whatsapp group है उसका link दे दिया जाएगा वहां से आप सीधे इसको देख सकते हैं और इसके साथ जूड़ सकते हैं तो फिलाल आज के लिए इतना ही दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो अगर आपको information अच्छी लगी हो अगर आप करना चाहते हैं तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ अपने से बड़ों के साथ छोटों के साथ या जो भी aspirants है उनके साथ share कीजिए फिलाल आज के लिए इतना ही कल फिर मिलेंगे नयूर जोनाइस पूर्ति के साथ तब तक के तक के लिए नयूर आपको है कि अगर है नयूर आपको